इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा अगर आप प्राइमरीली अगर कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं या कोई भी सर्विस सेल करते हैं तो कैसे आप free shipping के माध्यम से, डिस्काउंट के माध्यम से आप अपने सेल्स को बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में आज हम जानेंगे इस वीडियो में। सो, ये बेसिकली एक स्मॉल लेक्चर सीरीज मैं तैयार कर रहा हूँ। इसमें क्या होगा कि मैं बिजनेस ट्रिक्स के बारे में, बिजनेस टिप्स के बारे में आपको पता चलेगा, बिजनेस के बारे में, मार्केटिंग, सेल्स, ब्रांडिंग, इसके बारे में मैं बातचीत करूंगा। तो यहाँ पे अगर कोई भी आप बिजनेस करते हैं, डजेंट रियली मैटर, आप, आप भिंडी बेचते हैं या आप फॉर एग्जांपल सैलून चलाते हैं, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी चलाते हैं, वो कोई मैटर नहीं करता है। हर एक चीज़ जो है, जो भी प्रिंसिपल्स मैं आपको अभी सिखाऊंगा या इस सीरीज़ में आपको सिखाऊंगा, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उसी के साथ साथ एक business guide मैंने आपके लिए बनाया है फ्री ऑफ कॉस्ट, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने दिए हुए हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से आपको पता चलेगा कि कौन सा चीज़ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। अगर कोई भी चीज़ आप मिस आउट कर रहे हैं ब्रांडिंग, मार्केटिंग में, सेल्स में, तो वो आपको एटलीस्ट पता चल जाएगा। तो चलिए let's not waste any time and just start the whole thing. So यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि ये पूरा जो आर्टिकल है, आप नोट्स बनाइए, नोट्स लिखिए, ये एंटरटेनमेंट वीडियो नहीं है, इसको नोट्स लेके आपको काम करना पड़ेगा, because ये जो टेक्निक्स, ये जो टिप्स मैं आपको बता रहा हूँ, इसके माध्यम से आप अपने बिजनेस को ग्रो कर पाएंगे, अपने इनकम को ग्रो कर पाएंगे। So make sure that you take it very seriously. तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या होता है? कॉन्सेप्ट ये है कि हम जो इंसान होता है वो बहुत लोभी होता है, उसको चाहिए कि थोड़ा ज़्यादा मिल जाए, थोड़ा ज़्यादा मिल जाए। तो इसलिए आप हमेशा देखोगे कि कभी भी अगर आप कहीं पे भी जाते हैं, कुछ भी परचेज करते हैं, आप हमेशा डिस्काउंट मांगते हो कि थोड़ा सा बार्गेनिंग करने की कोशिश करते हैं। तो उसी तरीके से जब भी आपको कोई कॉस्ट बेनिफिट मिलता है या आपको लगता है कि हाँ मेरे को डिस्काउंट मिल रहा है, कुछ बार्गेन मिल रहा है, तो आप वहाँ पे ज़्यादा जो है अपना जो क्या बोलते हैं, फॉर एग्जांपल आपको लग रहा होगा कि चलो टू प्लस वन आज जैसा ऑफर होता है ना, दो कपड़ा खरीदेंगे, दो शर्ट खरीदेंगे तो एक फ्री हो जाता है। आपको पैसा तीनों का ही देना पड़ रहा है, बट आपको लग रहा होगा कि मुझे एक फ्री में मिल रहा है। तो वो सेंस ऑफ जो सेटिस्फैक्शन होता है वो आपको यूटिलाइज करना है अपने कस्टमर्स को आकर्षित करने में, अपने सेल्स को बढ़ाने में। तो फॉर एग्जांपल अगर आप अमेजोन में जाते हैं, फ्लिपकार्ट में जाते हैं, तो वहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है? आपको ये देखने को मिलता है कि भैया पाँच सौ रुपये के ऊपर अगर आप सामान परचेज करते हैं तो आपका शिपिंग जो है फ्री हो जाता है। तो शिपिंग अगर चालीस रुपये भी होगा तो आपके दिमाग में चल रहा होगा कि अरे तीन सौ अस्सी रुपये का माल खरीदा है, चलो और थोड़ा सा एक सौ बीस रुपये का ले लेते हैं तो चालीस रुपये हमारा बच जाएगा। पर वो जो एक सौ बीस रुपये आप खर्चा कर रहे हो वो आपके दिमाग में नहीं होता। आपके दिमाग में ये होता है कि free shipping मिल रहा है, चालीस रुपये मेरे बच रहे हैं। तो इसी तरीके से ये बहुत ही एक सिंपल चीज़ जिसका विक्टिम आप भी बन चुके हो, मैं भी बन चुका हूँ, and this is how it works. Similarly for example आप यहाँ पे देखोगे बहुत लोग, बहुत मॉल्स ये करते हैं कि उनको स्टॉक क्लियरेंस करना है। स्टॉक क्लियरेंस में क्या करते हैं, फिफ्टी परसेंट ऑफ, फिर उसमें एक स्टार दे देते हैं ऑन सिलेक्टेड आइटम्स। तो आप जब भी परचेस करने जाते हैं, आपको कोई अगर बहुत चीज़ पसंद है, वो आप जाते हैं वहाँ पे देखते हैं कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ है, मे बी उसका दाम हज़ार रुपये था, अभी आठ सौ रुपये हो गया, आपको लग रहा होगा दो सौ रुपये सेविंग है, पर उस पर भी जो है दुकानदार जो है उस पर भी मोटा प्रॉफिट कमाता है। So this is how you need to use it. जैसे मैंने बताया, टिपिकली ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों में ही आप यूज़ कर सकते हैं, एंड Free shipping जब भी आप करते हैं, डिस्काउंट जब भी आप करते हैं, it creates a sense of urgency. आप बताते हैं कि अभी आप ले लीजिए नहीं तो मेरा जो स्टॉक ख़त्म हो जाएगा, ये सीमित समय तक है। फॉर एग्जांपल अगर आप free shipping कर रहे हैं, free shipping मिडनाइट तक होने वाला है, ये सारा चीज़ जो है आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये आपके कंप्लीटली आपके business के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा प्रोडक्ट या सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, ऑनलाइन कर रहे हैं, ऑफलाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पे processes are all the same, but यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिमाग लगा के, थोड़ा सा क्रिएटिविटी दिखा के आपको सेल करना पड़ेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं कि अगर आप free shipping करते हैं या अगर आप डिस्काउंट प्रोवाइड करते हैं तो उसका फ़ायदा क्या हो जाता है। सबसे बड़ा फ़ायदा हो जाता है कि ऑब्वियसली आपका जो है मार्जिन शायद से कम होगा। अगर आपका दस टका हो रहा था, मतलब फॉर एग्जांपल टेन परसेंट ग्रोथ हो रहा है, टेन परसेंट आपको मार्जिन मिल रहा था, मे बी उसमें आप सात परसेंट कमा रहे हैं, मे बी आप छः परसेंट कमा रहे हैं, मे बी आप पाँच या तीन परसेंट भी कमा रहे हैं वहाँ पे मार्जिन, पर आपका वॉल्यूम इतना बढ़ना चाहिए कि वहाँ पे आप जो मार्जिन का लॉस हो रहा है वो आप मेकअप कर सको। इसलिए मेक श्योर that अगर आपका मार्जिन भी कम हो रहा है, आप वॉल्यूम में जाके उसको मेकअप कर सकें। So make sure that you doing that. ऐसा आप इनिशियल स्टेज में आप प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे, बट एटलीस्ट एक दो बार करने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा काम कर रहा है, नहीं कर रहा है, क्यों यहाँ पे आपका लॉस तो नहीं हो रहा है, so it doesn't really matter much. और जब भी आप ज़्यादा सेल करेंगे तो आपके पास ज़्यादा कस्टमर्स होंगे, उनका डेटाबेस आपके पास रहेगा, उनका इन्फॉर्मेशन भी आप उनको गेन कर पाओगे और रेगुलर बेसिस में आप उनको टारगेट कर पाएंगे, रीटारगेट कर पाएंगे। और जब भी आपका वॉल्यूम बढ़ता है, कोई भी प्रोडक्ट हो, कोई भी सर्विस हो, जब भी आप उस जब, जब भी उसका जो वॉल्यूम बढ़ता है तो वॉल्यूम बढ़ने से क्या होता है, आपका कॉस्ट भी कम होता है, क्योंकि वहाँ पे आप लार्ज वॉल्यूम में जब आप काम करते हैं तब आप बल्क में परचेज करते हो, बल्क में क्लियर करते हो, और जो भी चीज़ आप जब करते हो वहाँ पे आपका मार्जिन में भी कम हो जाता है, बट वॉल्यूम में आपका मेकअप हो जाता है। एंड ऑब्वियसली जब भी आप उनका डेटाबेस आप तैयार करते हैं, रेगुलर बेसिस में उसको आप सेल करते हैं, सो इट इंक्रीजेस लॉयल्टी. आपके रिपीट कस्टमर आपको तैयार करना है। मैंने बात किया है कि आपका जब भी कस्टमर आ रहा है, उसका नॉलेज आपने गेन किया, उसका information, phone number, phone number, WhatsApp number, email ID, सारा चीज़ आपके पास है। आप उनको रेगुलर बेसिस में रीटारगेटिंग कीजिए, आप उनको अपडेट देते रहिए ताकि आपका जो लॉयल्टी है कस्टमर का वो ग्रो हो। तो अभी आप सोच रहे हैं कि मैंने माल तो बेच दिया बट मेरा मार्जिन कम हो रहा है, मे बी आपका वॉल्यूम भी अप टू द मार्क नहीं है, तब मैं क्या करूं, मुझे क्या करना चाहिए? उस जगह पे आप क्या कर सकते हैं कि वहां पे आप क्रॉस सेलिंग कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप शर्ट बेचते हैं, शर्ट बेचने के बाद आप यहाँ पे ये कर सकते हैं, अगर आप फुल शर्ट ले रहे हैं, फॉर एग्जांपल फॉर्मल शर्ट ले रहे हैं, उसी के साथ अगर आप ये भी लेते हैं, कैजुअल शर्ट भी लेते हैं, तो वो आपका क्लब होके आप maybe you can give more discount और मे बी free shipping आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। उसमें फ़ायदा ये हो जाता है कि आपके दो, जो दूसरे प्रोडक्ट होते हैं या दूसरे जॉनर के प्रोडक्ट होते हैं, दूसरे क्वालिटी के प्रोडक्ट होते हैं, उसको भी आप क्लब करके सेल कर सकते हो। अगर कोई शर्ट परचेज कर रहा है, उसको आप ये कह सकते हो कि सर आपका तो शर्ट बहुत बढ़िया लग रहा है, आप इस, इसके साथ जीन्स भी ले लो, आप इसके साथ पैंट भी ले लो या कैजुअल पैंट या जो भी हो जाता है, आप इसके साथ कच्चा बनियान भी ले सकते हो। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ये होता है कि कैसे मैं ज़्यादा पुश कर सकूं, मेरा मार्जिन अगर कम है तो मैं कैसे ज़्यादा वॉल्यूम को जो है मूव कर सकूं। So this is a very important thing. अगर आपको लग रहा होगा कि भाई मैं आ, फॉर एग्जांपल डिस्काउंट में माल बेच रहा हूँ, डिस्काउंट में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Free shipping अगर होता है, free shipping में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी आप इसको इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, टिपिकली अगर आप ऑनलाइन में इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, the best tool is coupon. जब भी आप चेकआउट करते हैं, अगर आप वू कॉमर्स में सेल कर रहे हैं, shopify में सेल कर रहे हैं, कहीं पे भी सेल कर रहे हैं, वहाँ पे कूपन ऑप्शन रहता है। कूपन ऑप्शन अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे जब भी वो परचेज करेंगे, वो कूपन जब इनपुट करते हैं तो उनको मे बी free shipping मिल रहा है, मे बी ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट जो है डिस्काउंट वो अवेल कर पा रहे हैं। एंड यहाँ पे जो फॉर्मेट होता है, जैसे आप देख पा रहे हैं, ये पूरा आर्टिकल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप हमारे वेबसाइट में जाके पूरा आर्टिकल जो है चेकआउट कर सकते हैं। But make sure that these are the things you should include, क्योंकि जब भी आप अपने business को शुरू कर रहे हैं आपको चाहिए ज़्यादा कस्टमर, ज़्यादा कन्वर्जन, कम मार्जिन में होने से भी चलेगा, because यहाँ पे आपको प्रॉफिट कमाना है, पर प्रॉफिट थोड़ा होगा, it's perfectly fine. Later on अगर आपके पास कस्टमर का डेटाबेस है, कस्टमर का सेल हो रहा है, आप उसको फर्दर रीटारगेट कर करके अपना सेल भी जो है बढ़ा सकते हैं। So these are the tips and tricks जहाँ पे आप free shipping या फ्री डिस्काउंट या थोड़ा सा डिस्काउंट इस्तेमाल करके, ये स्ट्रैटेजी को इस्तेमाल करके अपने सेल्स को इंक्रीज कर सकते हैं, अपने business को ग्रो कर पाएंगे जब भी आप अपने business को शुरू कर रहे हैं, या maybe you are starting a small business और you are already running a small business. अगर आप इस चीज़ को ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं, please let me know in the comment section क्या इश्यूज हो रहा है, नहीं हो रहा है। अगर आपने यूज़ नहीं किया है, यूज़ करके देखिए, ट्राई करके देखिए, एक प्रोडक्ट के ऊपर ट्राई करके देखिए, see whether it works और not, and I am pretty much sure it has work for me and it will definitely work for you. उसी के साथ साथ अगर आप, आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। किस तरीके का वीडियो आप देखना चाहिए चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइए, क्या क्या नोट्स आपने लिया है कमेंट सेक्शन में बताइए, कौन सा पॉइंट आपको सही लगा कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you for watching this video, take care, अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने business को ग्रो करें।